हेलो क्लास इलेवेंथ, कैसे हैं आप सब। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे क्लास इलेवेंथ विश्व इतिहास के कुछ विषय का चैप्टर नंबर एट और चैप्टर का नेम आप देखो, संस्कृतियों का टकराव। ठीक है, तो इस वीडियो में हम इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स को सॉल्व करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके पास आता है, देखो अभ्यास प्रश्न उत्तर में संक्षेप में उत्तर दीजिए के अंतर्गत प्रश्न एक है, देखो यहाँ पर। ठीक है, अब आप देखो यहाँ पर एजटेक और यहाँ पर आप देखो मेसोपोटामिया लोगों की सभ्यता की तुलना आपको करनी है। ठीक है, तो ये जो प्रश्न है ये आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, आप इन्हें अच्छे से याद कर लें, पढ़ लें, समझ लें। ठीक है, एंड उसके बाद आपको एग्जाम्स में यहाँ पर दिक्कत नहीं होगी। ठीक है, तो उत्तर आप लिखोगे, देखो एजटेक और मेसोपोटामियाई लोगों की सभ्यताओं की तुलना करने पर निम्नलिखित बिंदु उभर कर सामने आते हैं। अब वो क्या बिंदु है, देखो एजटेक सभ्यता मध्य अमेरिकी सभ्यता भी थी। ठीक है, सभ्यता थी क्योंकि इसका विकास मध्य अमेरिका में ही हुआ था, जबकि मेसोपोटामियाई जो सभ्यता है उसका विकास वर्तमान इराक गणराज्य के भूभाग पर हुआ था। आगे आप देखो एजटेक सभ्यता में चित्रात्मक लिपि का प्रचलन था। चित्रात्मक यानी कि चित्रों, मतलब उनकी जो लिपि थी वो चित्रकार यानी कि चित्रदार थी। ठीक है, वो चित्रों से लिखा करते थे, अतः उनका इतिहास भी यहाँ पर आप देखो चित्रात्मक ढंग से ही लिखा जाता था। दूसरी तरफ जो मेसोपोटामिया है उसकी सभ्यता की लिपि को यहाँ पर हम क्या कहते हैं, क्यूनिफॉर्म अर्थात कलाकार लिपि के नाम से जाना जाता था। ठीक है, अब आप देखो लातिन शब्दों में क्यूनियस और यहाँ पर फॉर्म को मिलाकर क्यूनिफॉर्म शब्द बना है। अब आप देखो जो क्यूनियस, क्यूनिफॉर्म शब्द जो बना है वो किससे बना है, लेटिन शब्द क्यूनियस और फॉर्मो से मिलकर बना हुआ है। ठीक है, और क्यूनियस का अर्थ होता है खुटी और फॉर्म का अर्थ है आकार। तो इस प्रकार से इस जो आशु लिपि का विकास चित्रों से हुआ और इस सभ्यता में आप देखो लिपिक के कार्य को महत्वपूर्ण और सम्मान की दृष्टि से देखा जाता था। एक सुसंगठित लेखन कला की वजह से ही मेसोपोटामिया में उच्च कोटि के साहित्य का विकास संभव हुआ। अब उसके बाद हम आगे देखते हैं, यहाँ पर आप देखो अगला पॉइंट है आपके पास, एजटेक सभ्यता का विकास बारहवीं और पंद्रहवीं शताब्दी में के मध्य में हुआ था। ठीक है, तो इन सब चीज़ों को आप याद रखें कि जो एजटेक की सभ्यता थी उसका विकास बारहवीं और पंद्रहवीं शताब्दी के बीच में हुआ था। अतः यह सभ्यता ऐतिहासिक युग में विकसित होने वाली सभ्यता थी, ऐतिहासिक युग में विकसित होने वाली सभ्यता थी। हालांकि जो मेसोपोटामिया सभ्यता का विकास यहाँ पर आपको कब हुआ था, देखो कांस्य काल में हुआ था, अतः यह कांस्यकालीन सभ्यता थी। ठीक है, उसके बाद आप देखो एजटेक निवासी कृत्रिम टापू निर्मित करने में दक्ष थे। दक्ष थे यानी कि उसमें मतलब बहुत ही मतलब उनको अच्छे से करना आता था। ठीक है, अब आप देखो उन्होंने सरकंडे की विशाल चटाइयाँ बुनने के पश्चात उन्हें मिट्टी, पत्तों आदि से ढककर यहाँ पर आप देखो मैक्सिको झील में कृत्रिम टापुओं का निर्माण किया और ऐसे टापुओं को चिन्नाम्पा, ठीक है, के नाम से जाना जाता था। इन्हीं उपजाऊ द्वीपों के मध्य नहरें बनाई गईं, उन पर टेनोक्टिटलान शहर बसाया गया। ठीक है, और इस प्रकार के शहरों का उदाहरण मेसोपोटामिया सभ्यता में ही मिलता है।
अब आप देखो, वस्तुतः मेसोपोटामियाई नहरों का विकास मंदिरों के आसपास हुआ था। इसके बाद आगे हम देखते हैं, देखो एजटेक सभ्यता के अंतर्गत श्रेणीबद्ध समाज की संरचना थी, अभिजात वर्ग की समाज में अहम भूमिका थी। आगे आप देखो, अभिजात वर्ग में पुरोहित, उच्च कुलों में उत्पन्न लोग और वे लोग भी सम्मिलित थे जिन्हें बाद में प्रतिष्ठा प्रदान की गई। प्रस्तौनी अभिजात संख्या की दृष्टि से बहुत कम थे, जो सरकार, सेना तथा धार्मिक में ऊंचे ऊंचे पदों पर आसीन थे। ये अपने वर्ग में से किसी एक को नेता के रूप में चुनाव करते थे और चुनाव हुआ व्यक्ति, जो चुनाव हुआ व्यक्ति होता था उनका, वो आजीवन शासक के पद पर बना रहता था। आगे आप देखो, समाज में पुरोहितों, योद्धाओं और अभिजात वर्ग के लोगों को अत्यधिक सम्मान की नज़र से देखा जाता था। हालांकि आप देखो यहाँ पर मेसोपोटामियाई जो साम्राज्य समाज था उसमें भी क्या था, श्रेणीबद्ध समाज था। इसमें भी उच्च एवं संभ्रांत वर्ग के लोगों की महत्वपूर्ण भूमिका थी। पूंजी के अधिकांश भाग पर इसी वर्ग का कब्जा था। ठीक है, <clears throat> आगे हम देखते हैं यहाँ पर आप देखो, दोनों सभ्यताओं में शिक्षा को विशेष महत्व दिया जाता था, अतः अधिक से अधिक बच्चों को विद्यालय भेजने की कोशिश की जाती थी। अब आप देखो, एजटेक सभ्यता में अभिजात वर्ग के बच्चों को जिस स्कूल में भेजा जाता था उसे क्या कहते थे, यहाँ पर आप देखो काल में काक, ठीक है, कहा जाता था। और इन स्कूलों में विशेष रूप से धर्माधिकार या सैन्य अधिकारी बनने का प्रशिक्षण दिया जाता था। शेष बच्चे जिन स्कूलों में पढ़ते थे उन्हें यहाँ पर आप देखो तोपोकल्ली कहा जाता था। मेसोपोटामिया सभ्यता में बच्चों का शिक्षण देने का मुख्य उद्देश्य मंदिरों, व्यापारियों एवं राज्य को क्लर्क उपलब्ध कराना था। अब उसके बाद हम देखते हैं अगला प्रश्न है हमारे पास। देखो प्रश्न दो है, ऐसे कौन से कारण थे जिनसे पंद्रहवीं शताब्दी में यूरोपीय नौचालन को सहायता मिली? तो अब आप देखो यहाँ पर उत्तर आप लिखोगे, पंद्रहवीं शताब्दी में शुरू की गई यूरोपीय समुद्री यात्राओं ने, अब एक आप देखो यहाँ पर एक महासागर को दूसरे महासागर से जोड़ने के लिए समुद्री मार्ग खोल दिए। सन 1380 में ही दिशा सूचक, ठीक है, दिशा सूचक यंत्र आपको पता है जिसको आप कंपास बोलते हो आज के टाइम पर, ठीक है, जो क्या बताता है, डायरेक्शन बताता है, यंत्र का निर्माण हो चुका था। और इस दिशा सूचक यंत्र के माध्यम से यूरोपवासियों ने नए नए क्षेत्रों की ठीक ठीक जानकारी प्राप्त की। इसके अतिरिक्त यात्रा के साहित्य आप देखो और विश्व वृत्तांत में भूगोल पर लिखी पुस्तकों ने पंद्रहवीं शताब्दी में अमेरिका महाद्वीप के बारे में यूरोपवासियों के दिलों में रुचि उत्पन्न कर दी। स्पेन और पुर्तगाल के शासक इन नए क्षेत्रों की खोजों के लिए धन देने को तैयार थे और ऐसा करने के लिए उनके आर्थिक, धार्मिक तथा राजनीतिक उद्देश्य भी थे। और इस प्रकार पंद्रहवीं शताब्दी में यूरोपीय नौसंचालन को सहायता देने वाले कारण निम्नलिखित थे। अब वो क्या कारण थे हम देखते हैं उन्हें।
तो देखो कारण हमारे पास है, देखो पहला है यूरोप महाद्वीप के बहुत से लोग जैसे पुर्तगाल एवं स्पेन के निवासी एवं उनके शासक दूसरे देशों से सोना और चांदी प्राप्त करके विश्व के सबसे अमीर लोग बनना चाहते थे और इसका कारण था कि वे प्लेग और युद्धों के कारण जनसंख्या में अत्यधिक कमी आई और व्यापार में मंदी आ गई थी। आगे हम देखते हैं संसार के कुछ देशों के वासी अपनी ख्याति एवं प्रसिद्धि दुनिया के लोगों के सामने रखना चाहते थे, ठीक है, और ऐसा करने के लिए वे अनेक समुद्री यात्राओं पर निकल पड़े। आगे आप देखो यूरोप के ईसाई अधिक से अधिक लोगों को अपने धर्म में परिवर्तित करने के लिए दूर दूर से देशों की यात्रा करने को तैयार थे। धर्म युद्धों के परिणाम स्वरूप एशिया के साथ व्यापार में वृद्धि हुई और ऐसा समझा जा सकता था कि व्यापार के समानांतर यूरोपीय लोगों का इन देशों में राजनीतिक नियंत्रण स्थापित हो जाएगा तथा वे इन गर्म जलवायु वाले क्षेत्रों में अपनी बस्तियां स्थापित कर लेंगे। अब उसके बाद हम देखते हैं आगे यहाँ पर कुछ पॉइंट आपको दिया है। इस प्रकार बाहरी दुनिया के लोगों को ईसाई बनाने की संभावना ने भी क्या किया, यहाँ पर यूरोप के जो धर्मपरायण ईसाइयों को यूरोपीय नौसंचालन कार्यों की ओर उन्मुख किया, ठीक है। तो इसके बाद हम देखते हैं आगे प्रश्न तीन आपके पास आता है, किन कारणों से स्पेन और पुर्तगाल ने पंद्रहवीं शताब्दी में सबसे पहले अटलांटिक महासागर के पार जाने का साहस किया? तो इसका उत्तर आप लिखोगे, देखो स्पेन और पुर्तगाल ने ही पंद्रहवीं शताब्दी में सबसे पहले अटलांटिक महासागर के पार जाने का साहस किया और इसके प्रमुख कारण निम्नलिखित थे, ठीक है। अब आप देखो कारण जो आप लिखोगे, आप निम्नलिखित थे की जगह आप यहाँ पर लिखोगे निम्नलिखित हैं, ठीक है। तो अब देखो स्पेन और पुर्तगाल की भौगोलिक स्थिति ने उन्हें अटलांटिक पारगमन की प्रेरणा दी और इन देशों का अटलांटिक महासागर पर स्थित, यहाँ पर आप देखो स्थित होना उनके लिए अटलांटिक यहाँ पर आप देखो पारगमन का प्रथम महत्वपूर्ण कारण था। अगला आप देखो एक स्वतंत्र राज्य बनने के बाद पुर्तगाल ने यहाँ पर आप देखो मछुआही एवं नौकायन के क्षेत्र में विशेष प्रवीणता प्राप्त कर ली। आगे आप देखो पुर्तगाली मछुआरे एवं नाविक अत्यधिक साहसी थे और उनके सामुद्रिक यात्राओं में विशेष अभिरुचि भी थी। पुर्तगाली शासक प्रिंस हेनरी वस्तुतः नाविक हेनरी के नाम से प्रसिद्ध थे। अब जो पुर्तगाली यहाँ पर शासक है प्रिंस हेनरी, वो नॉर्मली क्या थे, नाविक हेनरी के नाम से भी प्रसिद्ध थे और उन्होंने नाविकों को जलमार्गों द्वारा नए नए स्थानों की खोज के लिए प्रोत्साहित किया। उसने क्या किया, पश्चिमी अफ्रीकी देशों की यात्रा की तथा 1415 ईस्वी में यहाँ पर आप देखो शीर्ष पर हमला किया, ठीक है। तत्पश्चात पुर्तगालियों ने उनके क्या किया, अनेक अभियान आयोजित करके अफ्रीका के यहाँ पर आप देखो बोजेडोर, ठीक है, बोजेडोर और यहाँ पर आप देखो अंतरीप में अपना व्यापार केंद्रित स्थापित किया, ठीक है, व्यापार केंद्र अपना स्थापित किया। और इसके अतिरिक्त उन्होंने नाविकों को प्रशिक्षण के लिए एक प्रशिक्षण स्कूल की भी स्थापना की, ठीक है। परिणामतः चौदह सौ सत्तासी ईस्वी में पुर्तगाली नाविक, यहाँ पर आप देखो, कोविल्हम ने भारत के मालाबार तट पर पहुँचने में सफलता प्राप्त की। अब इसके बाद हम अगला पॉइंट देखते हैं। इसी प्रकार स्पेन वासियों ने नाविक कोलंबस को भारत की खोज के लिए धन से यथासंभव सहायता की और निसंदेह कोलंबस ने अटलांटिक सागर से होकर भारत पहुँचने का प्रयास किया, परंतु संयोगवश वह अमेरिका की खोज करने में समर्थ हो गया, ठीक है। आगे आप देखो, पंद्रहवीं शताब्दी के अंत तक स्पेन ने यूरोप की सर्वाधिक महान सामुद्रिक शक्ति होने पर गौरव प्राप्त कर लिया था और अंततः सोने चांदी के रूप में अपार धन संपत्ति प्राप्त करके करने के उद्देश्य से उसमें बढ़ चढ़कर अटलांटिक पारगमन यात्राओं में भी भाग लिया, ठीक है। अब आप देखो, पोप के आशीर्वाद ने भी स्पेन और पुर्तगाल को अटलांटिक पारगमन यात्राओं की प्रेरणा दी और इसका कारण यह था कि इस दौरान जर्मनी और इंग्लैंड जैसे देश प्रोटेस्टेंट धर्म को अपनाकर पोप के विरोधी बन चुके थे, अतः पोप का आशीर्वाद स्पेन और पुर्तगाल के साथ था, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चन है। अब आप देखो फोर्थ क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा गया है, यहाँ पर आप देखो कौन सी नई खाद्य वस्तुएँ दक्षिणी अमेरिका से बाकी दुनिया में बेची जाती थी, ठीक है। तो देखो अमेरिका की खोज के कई अहम दीर्घकालीन एवं तात्कालीन परिणाम हुए। अनिश्चितता से पल पल दो चार होती और सामूहिक यात्राएँ आगामी समय में न केवल यूरोप, अफ्रीका एवं अमेरिका को अपितु पूरे विश्व को क्रांतिकारी रूप से प्रभावित की। अब आप देखो अमेरिका की खोज के परिणाम स्वरूप हासिल होने वाले सोने चांदी के असीम भंडार ने औद्योगिकरण और अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को काफ़ी प्रोत्साहित किया, ठीक है। आगे आप देखो फ्रांस, हॉलैंड, बेल्जियम तथा इंग्लैंड जैसे देशों में संयुक्त पूंजी कंपनियों की स्थापना की, साथ साथ व्यापक स्तर पर संयुक्त व्यापारिक अभियानों का आयोजन किया। यहाँ तक कि इन्होंने उपनिवेशवाद की भी स्थापना की और दक्षिणी अमेरिका में उत्पन्न होने वाली खाद्य वस्तुओं जैसे कि तंबाकू, ठीक है, आलू, गन्ना और यहाँ पर है ककाओ आदि से यूरोप वासियों को परिचित कराया। विशेष रूप से यूरोप वासियों, जो यहाँ पर को लिखा है इसको आपको कट कर लेना है, यूरोप वासियों का परिचय आलू तथा लाल मिर्च से हुआ और सभी वस्तुएँ अमेरिका, यहाँ पर आप देखो अमेरिका दुनिया में भेजी जाने लगी, ठीक है, अमेरिका सभी वस्तुएँ अमेरिका से दुनिया में भेजी जाने लगी, ये आप यहाँ पर लिखोगे, ठीक है। अब आप देखो संक्षेप में निबंध लिखिए, निबंध टाइप में आपको यहाँ पर अब आंसर देना है अपना, ठीक है। सो क्वेश्चन फिफ्थ हम देखते हैं क्या दिया आपको। देखो गुलाम के रूप में पकड़कर ब्राजील ले जाए गए एक सत्रह वर्षीय अफ्रीकी लड़के की यात्रा का वर्णन करें। अब आप देखो ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है यहाँ पर, ठीक है, इसको आप अच्छे से समझे, एक तरह से आपके लिए स्टोरी टाइप है, ठीक है। तो अब देखो इसको सुनो।
पुर्तगालियों का ब्राज़ील पर कब्जा महज एक यहाँ पर आप देखो इत्तेफाक था, ठीक है। पेड्रो और यहाँ पर आप देखिए अल्वारिस कैब्राल एक दिलेर नाविक था और उसने क्या किया, 1500 ईस्वी में एक विशाल जहाजी बेड़े के साथ भारत की ओर प्रस्थान किया। लेकिन पश्चिमी अफ्रीका का एक बड़ा चक्कर लगाकर वह ब्राज़ील के समुद्र तट पर जा पहुंचा और यद्यपि पुर्तगालियों को ब्राज़ील से सोना मिलने की कोई उम्मीद नहीं थी, तथापि वे वहाँ की इमारती लकड़ी के द्वारा पर्याप्त धन कमा सकते थे, ठीक है। निसंदेह ब्राज़ील की इमारती लकड़ी की यूरोप में अत्यधिक मांग थी। इसके व्यापार को लेकर पुर्तगाल और फ्रांसीसी व्यापारी बार-बार संघर्ष में उलझते रहते थे, लेकिन अंत में विजय पुर्तगालियों को मिली और इसी क्रम में पुर्तगाल के राजा ने 1534 ईस्वी में ब्राज़ील के तट को 14 आनुवांशिक यहाँ पर आप देखो कप्तानियों में विभक्त कर दिया और उनके स्वामित्व के अधिकार को वहाँ स्थायी रूप से रहने के इच्छुक जो पुर्तगालियों को सौंप दिया। अब इसके साथ ही उन्हें क्या हुआ, स्थानीय लोगों को गुलाम बनाने का अधिकार भी प्रदान कर दिया गया। और ऐसा अनुमान है कि अब यहाँ पर आप देखो 1550 से 1580 शक्तियों ने ब्राज़ील में करीब 36 लाख से भी अधिक अफ्रीकी गुलामों का आयात किया था। अब आप देखो यहाँ पर कितना ज़्यादा होता है, ठीक है, 36 लाख। अब उसके बाद ऐसे ही गुलामों में एक 17 वर्षीय लड़का भी सम्मिलित था और उसके हाथ बांधकर उसे अन्य गुलामों के साथ पशुओं के समान जहाज पर लाद दिया गया और उन सबको कड़ी निगरानी के बीच पुर्तगाल की राजधानी लिस्बन लाया गया और लिस्बन के एक बड़े बाजार में सभी गुलामों को बेचने के लिए खड़ा कर दिया गया। उस 17 वर्षीय गुलाम लड़के की भी बोली लगाई गई और यह सत्य है कि सभी लोग उस जवान लड़के को खरीदना चाहते थे। इसका कारण यह था कि वह स्वस्थ और हट्टा-कट्टा था तथा अन्य की अपेक्षा अधिक काम कर सकता था। अंत में सबसे ऊंची बोली लगाकर एक व्यक्ति ने उसे यहाँ पर आप देखो लाद कर ब्राज़ील भेज दिया। आगे आप देखो क्या हुआ ब्राज़ील में। देखो ब्राज़ील में उस गुलाम लड़के को कठोर से कठोर काम में लगाया जाता था। कभी वृक्षों को काटने को, कभी उसे जहाज में लकड़ी लादने के काम में ला, लगा दिया जाता था, तो कभी उसे क्या करते थे, खेती का काम करवाया जाता था। निस्संदेह उससे पशुओं के समान काम लिया जाता था और वह पशुओं जैसा जीवन व्यतीत करने के लिए विवश था। उसे न तो यहाँ पर आप देखो आत्मसम्मान पूर्वक जीने का अधिकार था और न ही आराम से जीवन व्यतीत करने का, ठीक है। यहाँ तक कि वह अपने नारकीय, ठीक है, नारकीय जीवन से छुटकारा भी पाना चाहता था, लेकिन वह भागने में असमर्थ था। वह जानना चाहता था क्या, अब वो, वो क्या था, वो जानता था कि उसके एक साथी को भागने का प्रयास करने पर अपने प्राणों से हाथ धोना पड़ा था, ठीक है। हालांकि वह बुद्धिमान था, केवल भाग्य उसके साथ नहीं था। अंत में उसने अपनी परिस्थितियों से समझौता कर लिया और आजीवन अपने स्वामी का एक निष्ठावान सेवक बने रहने का फैसला लिया। अब आप देखो आगे हम देखते हैं यहाँ पर अब आपके पास यहाँ पर प्रश्न छह है, दक्षिणी अमेरिका की खोज ने यूरोपीय उपनिवेशवाद के विकास को निम्नलिखित प्रकार से जन्म दिया। उत्तर आप लिखोगे इस तरह से, ठीक है। दक्षिणी अफ्रीका की खोज से पुर्तगाल और स्पेन को भारी मात्रा में सोने चांदी की प्राप्ति हुई और इसे देखकर फ्रांस, इंग्लैंड, हॉलैंड और इटली जैसे देश आश्चर्यचकित रह गए। फलतः ये देश भी अमेरिकी, अब आप देखो महाद्वीपों में अपनी अपनी बस्तियां बनाने के लिए प्रयास करने लगे और इस प्रकार उपनिवेशवाद और वहाँ का प्राकृतिक दोहन करने के दौर में विश्व के अनेक देश सम्मिलित हो गए, ठीक है। आगे आप देखो, इस क्रम में स्पेन ने मध्य और दक्षिणी अमेरिकी अमेरिकी के अनेक हिस्सों पर तथा यहाँ पर आप देखो फ्लोरिडा एवं आधुनिक संयुक्त राज्य अमेरिका के दक्षिणी पश्चिमी हिस्सों पर अपना नियंत्रण स्थापित कर लिया। पुर्तगाल ने ब्राज़ील पर अधिकार कर, आप देखो यहाँ पर अधिकार कर लिया और, और इंग्लैंड ने अटलांटिक सागर की तटवर्ती तेरह बस्तियों, कैरेबियन सागर के कुछ टापुओं तथा मध्य अमेरिका में ब्रिटिश यहाँ पर आप देखो होंडुरास पर अपना प्रभाव यहाँ पर कायम कर लिया, ठीक है। अब आप देखो हॉलैंड ने उत्तरी अमेरिकी की हडसन घाटी तथा कैरेबियन के कुछ द्वीपों सहित गुयान पर अपना नियंत्रण स्थापित कर लिया और उपनिवेशवाद की दौड़ में स्वीडन भी पीछे नहीं था। उसने भी उत्तरी अमेरिकी अमेरिका की प्रसिद्ध घाटी यहाँ पर आप देखो दिलावरे नदी की घाटी पर अपना अधिकार जमा लिया, ठीक है। अमेरिका की खोज यूरोपीय देशों के लिए आर्थिक दृष्टिकोण से काफ़ी सकारात्मक रही। इन देशों ने सोने चांदी की बाढ़ सी आ गई और फलतः अंतर्राष्ट्रीय व्यापार और औद्योगिकरण को काफ़ी बढ़ावा मिला। 1560 ईस्वी से लगभग 40 वर्षों तक सैकड़ों हजारों निरंतर दक्षिणी अमेरिका की खानों से चांदी और स्पेन लाते रहे और यहाँ पर आप देखो औद्योगिकरण के विस्तार से यूरोपीय कारखानों द्वारा भारी मात्रा में उत्पाद तैयार किया जाने लगा, जिसे बेचने के लिए नए नए बाजारों की आवश्यकता और यहाँ पर महसूस की जाने लगी और इससे भी उपनिवेशवाद को काफ़ी प्रोत्साहन मिला। परिणामस्वरूप विश्व के सभी समृद्ध देश उपनिवेशवाद की दौड़ में शामिल हो गए और बहुत जल्द ही अफ्रीका और एशिया के अनेक देश विभिन्न यूरोपीय शक्तियों के उपनिवेश बन गए। तो क्लास इलेवेंथ यहाँ पर आपके इस चैप्टर के सारे क्वेश्चन आंसर्स कंप्लीट हो जाते हैं एंड आप क्लास सेवन अदर सब्जेक्ट के क्वेश्चन आंसर वीडियोस भी modern Masterji के चैनल पर देख सकते हैं। मैंने सभी पे वीडियो बना रखी है। बाकी तब तक के लिए पढ़ाई करते रहें।